नमस्कार, आप देख रहे हैं CNEWSBHARAT और मैं हूं आपके साथ प्रिया श्रीवास्तव। ऐसा कोई सगा नहीं जिसे हमने ठगा नहीं, ये कहावत तो आपने जरूर सुनी होगी। ये कहावत उस देश के लिए बिल्कुल फिट बैठती है जो खुद को जादूगर समझता है और समझता है कि दुनिया उसकी कठपुतली है, और ये देश कोई और नहीं बल्कि अमेरिका है। ऐसा हम क्यों कह रहे हैं, चलिए बता देते हैं। रिश्तों पर जमी बर्फ पिघले, तनाव खत्म हो, शांति और सहयोग की बात हो तो किसे बुरा लगता है, और जब ये वैश्विक कूटनीति के लिहाज से हो तो फिर तो बुरा बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए। मगर अफसोस कि अमेरिका को बुरा लग रहा है, मगर क्या किया जा सकता है, आदत तो जाते जाते ही जाएगी। रूस के शहर कजान से आई तस्वीरें अमेरिका के सीने पर इस वक्त सांप की तरह लौट रही हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, रूस के राष्ट्रपति पुतिन और चीन के राष्ट्रपति जिनपिंग के बीच गर्मजोशी की तस्वीरों ने अमेरिका के लिए जल मरने जैसी स्थिति बना ली है। दरअसल brics summit के लिए मोदी, पुतिन और जिनपिंग कजान में हैं। वहां तीनों नेताओं की मुलाकात भी हुई है। ये मुलाकात भारत चीन के बीच एल ए सी पर जारी तनाव के कम होने के बाद हुई है। दोनों देशों के बीच दो हज़ार बीस से पहले के पेट्रोलिंग अरेंजमेंट पर सहमति बनी है। राष्ट्रपति पुतिन ने कल रात डिनर भी रखा था। इस मौके पर वो मोदी और जिनपिंग के ठीक बीच में बैठे नजर आए। इससे पहले की तस्वीरों में पुतिन मोदी को गले लगाकर स्वागत करते हुए भी नजर आए, जो दोनों देशों के बीच की मजबूत रिश्तों को बताने के लिए और दिखाने के लिए काफी है। मोदी और शी के बीच आखिरी मुलाकात अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस में मामल्लपुरम में शिखर सम्मेलन के दौरान हुई थी। फिर चीन ने पूर्वी लद्दाख के एल ए सी पर अतिक्रमण करने की कोशिशें की और रिश्ते बिगड़ते चले गए। चार साल से ज्यादा समय से दोनों देशों के बीच सीमा पर तनाव की स्थिति बनी रही है। जून दो हज़ार बीस में गलवान घाटी में हुई झड़प के बाद दोनों देशों के रिश्तों में काफी कड़वाहट आ गई थी, लेकिन अब भारत चीन ने तनाव से पहले की स्थिति में लौटने का फैसला कर लिया है। कई दौर की कूटनीतिक और सैन्य वार्ताओं के बाद भारत चीन ने brics summit में ठीक पहले पुराने पेट्रोलिंग अरेंजमेंट को मानने पर रजामंदी जताई है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर अमेरिका को इन सब चीजों से दिक्कत क्या है, तो चलिए वो भी बता देते हैं। अमेरिका को रूस नहीं पसंद और वही रूस और ukraine के युद्ध में समय पर पीएम मोदी को अमेरिका की तरफ से कहा जा रहा था कि वो दोनों देशों के बीच में एक सहमति बनाए कि भारत अमेरिका की बात माने और रूस के पूरी तरीके से खिलाफ चला जाए, मगर भारत ने ऐसा नहीं किया।
अमेरिका ने ukraine युद्ध के शुरू होते ही रूस को दुनिया से अलग थलग करने की तमाम कोशिशें की, लेकिन भारत इस उद्देश्य में बड़ी बाधा बनकर खड़ा हो गया। आज जब रूस में Brics का सोलहवां शिखर सम्मेलन हो रहा है और भारत, चीन समेत दुनिया के कई ताकतवर देश के प्रतिनिधि वहां पहुंचे हैं, तो अमेरिका का एजेंडा पूरी तरीके से फेल हो गया है। युद्ध अभी खत्म नहीं हुआ और युद्ध के बीच इतने बड़े सम्मेलन का आयोजन बताता है कि रूस आर्थिक रूप से कमजोर नहीं पड़ा है, जो अमेरिका का सपना था। इन सब तथ्यों के बीच मुस्कुराते हुए पीएम मोदी, पुतिन और शी जिनपिंग की तस्वीर अमेरिका के कलेजे पर मूंग डलने जैसी है। वहीं अब चीन से बढ़ती नजदीकी अमेरिका और उसकी अगुवाई वाले वर्ल्ड ऑर्डर के लिए भी सिरदर्द से कम साबित नहीं होंगी। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश दुनिया की बाकी और खबरों के साथ जुड़े रहने के लिए आप देखते रहिए CNEWSBHARAT.